Welcome to Dream KBC GK. दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर खेलकूद सामान्य ज्ञान के स्पोर्ट जीके के क्रिकेट के General Knowledge के 20 बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेके आए हूँ। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगे, नॉलेजेबल लगे तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK channel subscribe नहीं किया है तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही नए नए नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों तो लेट्स फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यहाँ में पे मैं एक क्वेश्चन बोलूँगा, बाद में उसका आंसर सोचने का आपको थोड़ा टाइम दूंगा। अगर आपको पता हो तो उस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर वन, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी की स्थापना कब हुई थी? इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की स्थापना कब हुई थी? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है पंद्रह जून उन्नीस सौ नौ में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद की स्थापना हुई थी। क्वेश्चन नंबर टू, आईसीसी के वर्तमान चेयरमैन कौन है? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है शशांक मनोहर आईसीसी के वर्तमान चेयरमैन है। अगला question, question number three, ICC के वर्तमान सीईओ कौन है? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है डेविड रिचर्डसन आईसीसी के वर्तमान सीईओ है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद का मुख्यालय कहाँ है? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है दुबई में आईसीसी का मुख्यालय है, हेडक्वार्टर। अगला question, question number five, cricket में पिच की लंबाई कितनी होती है? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है बीस पॉइंट ट्वेल्व, बारह, twenty point twelve metre cricket में पिच की लंबाई होती है। अगला question, question number six, cricket में जमीन से स्टंप की लंबाई कितनी होती है? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है अट्ठाईस इंच। क्रिकेट के, क्रिकेट में जमीन से स्टंप की ऊंचाई होती है अट्ठाईस इंच। अगला question, question number seven, Bharat दूसरी बार वनडे विश्व कप विजेता कब बना था? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है दो हज़ार ग्यारह में भारत दूसरी बार वनडे विश्व कप विजेता बना था और महेंद्र सिंह धोनी के कप्तान थे और फाइनल मैच में man of the match Mahendra Singh Dhoni हुए थे और man of the tournament Yuvraj Singh हुए थे।
अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर एट, महान क्रिकेट क्रिकेटर मैथ्यू हेडन्स किस देश के खिलाड़ी है? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी है मैथ्यू हेडन। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर नाइन, इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले जाने वाली टेस्ट सीरीज को क्या कहते हैं, कहा जाता है? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है एसेज सीरीज कहा जाता है इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले जाने जाने वाली टेस्ट सीरीज को। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर टेन, प्रथम वनडे विश्व कप कब खेला गया था? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है 1975 में प्रथम वनडे विश्व कप खेला गया था। क्वेश्चन नंबर इलेवन, प्रथम एक दिव, एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप का विजेता देश कौन था? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है वेस्ट इंडीज प्रथम एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप का विजेता देश था। अगला question question number twelve, Rajiv Gandhi Khel Ratna पुरस्कार से सम्मानित सर्वप्रथम सर्वप्रथम क्रिकेटर कौन है? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है सचिन तेंदुलकर राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित प्रथम क्रिकेटर है। अगला question question number thirteen, Muttiah Muralitharan किस देश के प्रसिद्ध गेंदबाज है? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है श्रीलंका। मुथैया मुरलीधरन श्रीलंका देश के प्रसिद्ध गेंदबाज है। अगला question question number fourteen, test cricket के इतिहास में सर्वाधिक विकेट लेने वाला खिलाड़ी कौन है? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है मुथैया मुरलीधरन टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में सर्वाधिक विकेट लेने वाला खिलाड़ी है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट क्रिकेट में हैट्रिक विकेट लेने वाला पहला भारतीय गेंदबाज कौन है? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है हरभजन सिंह अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट क्रिकेट में हैट्रिक विकेट लेने वाला पहला भारतीय गेंदबाज है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, भारत प्रथम वनडे क्रिकेट विश्व कप कब जीता था? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है 1983 में भारत प्रथम वनडे क्रिकेट विश्व कप जीता था। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, किस पुरस्कार को क्रिकेट का ऑस्कर कहा जाता है?
इस क्वेश्चन का सही सही उत्तर है आईसीसी पुरस्कार को क्रिकेट का ऑस्कर कहा जाता है। अगला question question number 18, Wankhede cricket stadium कहाँ स्थित है? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है मुंबई। मुंबई महाराष्ट्र में वानखेड़े क्रिकेट स्टेडियम है, है। अगला question question number 19, test cricket में तिहरा शतक लगाने वाला प्रथम भारतीय खिलाड़ी कौन है? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है वीरेंद्र सहवाग। टेस्ट क्रिकेट में तिहरा शतक लगाने वाला प्रथम भारतीय खिलाड़ी है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 20, भारत के प्रथम टेस्ट क्रिकेट कप्तान कौन थे? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है सी के नायडू भारत के प्रथम टेस्ट क्रिकेट कप्तान थे। दोस्तों यहाँ पे यह वीडियो संपूर्ण होता है। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो, नॉलेजेबल लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर अभी तक आपने हमारा यह channel dream KBC GK channel subscribe नहीं किया है तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही नए नए नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।